हाँ तो दोस्तों आज इस वीडियो में देखेंगे कि हम लोग जो है फॉर्म वर्क यानी plinth बीम में जो है हम लोग शटरिंग कैसे लगाते हैं। इसके थ्रू हम लोग जानेंगे कि plinth बीम में शटरिंग लगाते समय उससे पहले जो है आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, जिससे कि आपका plinth बीम का सेटिंग जो है बहुत ही अच्छा और स्मूथ बने। उसके लिए जो है आपको जहाँ देख रहे हैं यहाँ पे बन रहा है, एक साइड लगा चुका है, लेकिन यहाँ पे कवर ब्लॉक यूज नहीं किया है। तो आपको ये साइट इंजीनियर के तौर पे आपको ये देखना है कि आपको जो है कवर ब्लॉक अच्छे तरीके से लगाना है, ताकि उसका जो है क्लियर स्पेन क्लियर कवर जो है आपको अच्छे तरीके से मिल सके। जितना कॉलम plinth बीम के लिए 25 एम एम से जो कोई 40 एम एम का रेंज में होना चाहिए, तो 25 एम एम या तो 40 एम एम या तो 35 एम एम का जो है आपको कवर मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे जो है नहीं लगाया है, तो यहाँ पे कवर का जो है टॉलरेंस हो सकता है। तो आपको जो है लगाते समय उससे पहले आपको ये सब ध्यान रखना है। साथ ही साथ देखना है कि कैसे लगाता है, क्या ये मजबूत है कि नहीं। इसके बाद जो है इसमें वाइब्रेटर चलाया जाएगा, तो वाइब्रेटर चलाते समय कोई भी दिक्कत ना हो। ऐसा ना हो कि 40 एम एम का जो नीडल का अगर वाइब्रेटर चलाया जाता है तो ये फॉर्म वर्क जो है दिक्कत होगा, या फिर ये फॉर्म वर्क जो है हट सकता है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है। साथ ही साथ जो है आपको फॉर्म वर्क जो है यहाँ पे देख रहे हैं वुडन का यूज हो रहा है, तो वुडन जब यूज कर रहे हैं फॉर्म वर्क तो आपको जो है यहाँ पे शटरिंग में जो आपको यहाँ देख रहे हैं तारपुलिन जो है लगा देना है। उससे क्या होगा कि आपका जो है सरफेस स्मूथ होगा और कहीं भी जो है आपका टच जो है आपका वुडन में जो है आपका कोई भी कंक्रीट लग के नहीं रहेगा, जिसमें कि उसका सरफेस अच्छा रहेगा। ये भी आपको ध्यान देना है। साथ ही साथ जहाँ देख रहे हैं यहाँ पे जो है इस, इसका जो स्टील काटा गया है वो जो है आपको एल साइज नहीं किया गया है। जहाँ देख रहे हैं एक एल किया है, दूसरा एल किया है और जो है एक दो जो है दो रॉड जो है plinth बीम का एल नहीं किया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि सारा रॉड जो है एल में बना रहे, क्योंकि उससे जो है उसका पकड़ ज़्यादा बनता है, उसमें जो है आपको बेनिफिट मिल सकता है जब भी कोई जो है वाइब्रेट होगा कहीं भी, तो आपको वो भी ध्यान रखना है। साथ ही साथ जहाँ देख रहे हैं यहाँ पे 10 इंच का जो ईंटा इसके नीचे जो है आ, बना दिया है, उसको जो है आपको ऊपर में जो है इसको शटरिंग दिया जा रहा है। तो ये भी ध्यान रखना है। यहाँ पे एक और गलती की नीचे जो है आपको कवर ब्लॉक लगा देना चाहिए, क्योंकि जब भी कंक्रीट होगा तो उस समय जो है आपको नीचे भी आपको 25 एम एम मिनिमम जो है आपको क्लियर कवर मिलना चाहिए। लेकिन अगर आप कवर ब्लॉक नहीं लगाते हैं तो वहाँ जो है आपको चांस जो है इधर उधर हो सकता है। 25 एम एम के ज़्यादा कहीं 20 एम एम हो सकता है, 15 एम एम हो सकता है, या फिर कहीं फिर 50 एम एम भी हो जाएगा। तो कवर ब्लॉक लगाने से जो है आपका सब चीज़ सही होगा। साथ ही साथ जहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे जो कवर ब्लॉक लगाने के लिए जो है ये लोग स्पेसिंग जो यहाँ का जो रिंग है, ये जो एल जो है आपका रिंग जो है अच्छे से जो है 135 डिग्री में बेंड नहीं किया है। तो आपको ये भी ध्यान देना है कि आपका रिंग जो है सारा 135 डिग्री में बेंड हो। यहाँ का देख रहे हैं यहाँ का जो है सरिया जो है आपका मेन बार plinth बीम का एल साइज़ नहीं किया गया है। तो यहाँ पे एल ना करने के कारण जो है कभी भी अगर यहाँ पे अर्थक्वेक होता है तो इसका जो है फेलियर होने का चांस रहता है, ये जो हट जाने का चांस रहता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमेशा जो है एल बना के कॉलम के साथ टाई बीम को या जो plinth बीम को रखना है एल डेवलपमेंट के साथ। तो उसके साथ ही जो है आपको ये सब चेक करना है ताकि आपको बाद में किसी भी तरह का दिक्कत ना हो। तो इस वीडियो में बस जो है आपको मैंने दिखाया या फिर साइट में जाकर दिखाया कि आप किस तरीके से शटरिंग लगाते समय क्या-क्या ध्यान रखना है, चेकलिस्ट क्या रखना है। और जो है आने वाले वीडियो में दिखाएंगे कि हम लोग जो है कास्टिंग कैसे करते हैं या फिर फॉर्म वर्क लग जाने के बाद क्या-क्या चेकलिस्ट है, साथ ही साथ जो है आप लोग का वाइब्रेटर कैसे चलाता है। तो इस चैनल में अगर पहली बार है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो में।